हाल ही में न्यूजीलैंड के दिग्गज गेंदबाज Trent boult ने अपना सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर लिया था। उन्होंने तर्क दिया था कि वह अपने परिवार के साथ अधिक समय बिताना चाहते हैं और इसके साथ ही घरेलू क्रिकेट खेलना चाहते हैं। बाएं हाथ के तेज गेंदबाज के इस फैसले ने पूरे वर्ल्ड क्रिकेट को चौंका दिया, लेकिन अब I P L में बोल्ट के साथी खिलाड़ी और भारतीय टीम के दिग्गज स्पिनर Ravi Chandran Ashwin ने इस मामले को लेकर बड़ी प्रतिक्रिया दी है। अश्विन का मानना है, ज्यादा पैसे कमाने के चक्कर में तैंतीस वर्षीय खिलाड़ी ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट पर हस्ताक्षर नहीं किया। अश्विन ने अपने यूट्यूब चैनल पर बोल्ट के बारे में बात करते हुए कहा कि वह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट की तुलना में फ्रेंचाइजी क्रिकेट खेलकर अब ज्यादा पैसे कमा पाएंगे। Trent boult का I P L contract आठ करोड़ पच्चीस लाख रुपए का है। यदि वह I P L, C S A T twenty league और U A E T twenty league खेलते हैं तो वह जितना पैसा न्यूजीलैंड के लिए खेलकर कमाते थे उससे अधिक पैसा कमा पाएंगे। दाएं हाथ के स्पिनर ने आगे कहा, यदि बोल्ट सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट पर हस्ताक्षर कर देते तो न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड उन्हें अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने के लिए कहता, क्योंकि वह एक अनुबंधित खिलाड़ी की श्रेणी में होते। इसलिए केवल उस पेशेवर और वित्तीय मुक्ति के लिए उन्होंने केंद्रीय अनुबंध पर हस्ताक्षर नहीं किया। आपको बता दें, विशेष रूप से एम आई अमीरात ने आगामी U A E T twenty league के लिए बोल्ट को साइन करने की घोषणा की है। गौरतलब है कि अश्विन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के भविष्य के लिए अपनी चिंता व्यक्त करते हुए निष्कर्ष निकाला। उन्होंने कहा कि मौजूदा समय में फ्रेंचाइजी क्रिकेट तेजी से बढ़ता जा रहा है, ऐसे में अब इंटरनेशनल क्रिकेट को बचाने की जरूरत है। Trent boult और अश्विन इंटरनेशनल क्रिकेट में एक दूसरे के प्रतिद्वंदी रहे हैं, लेकिन I P L में दोनों ही एक ही टीम राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हैं। बोल्ट ने न्यूजीलैंड के लिए अठहत्तर टेस्ट मैच खेलते हुए तीन सौ सत्रह विकेट झटके हैं। वनडे में तिरानवे मुकाबलों में एक सौ उनहत्तर विकेट लिए हैं और टी ट्वेंटी I cricket में छियालीस मैचों में तिरसठ विकेट चटकाए हैं। दोस्तों, अब हम देश की जनता की राय जानना चाहेंगे कि क्या वाकई में Trent boult ने ज्यादा पैसे कमाने के चक्कर में अपना सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट खत्म किया है या नहीं। इसका जवाब आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि हमारे देश की जनता की राय सबसे ज्यादा मायने रखती है। अगर आपको ये खबर पसंद आई तो इस खबर को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को सब्सक्राइब जरूर करें। फिलहाल के लिए मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।